हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और उतनी ही अच्छी आपकी पढ़ाई भी चल रही होगी और geography या भूगोल पढ़ने में बड़ा मज़ा आ रहा होगा। बैच में आपने एनरोल कर ही लिया होगा और किताबें भी अब आपके पास होंगी StudyIQ की, जो फ्लिपकार्ट और अमेजन से आपने खरीद ली होगी। आज तक की क्लास का आपने रिवीजन भी कर लिया होगा, ये उम्मीद मैं करता हूँ। मैंने आपके कमेंट्स देखे, जो जो सवाल मैं आपसे पूछता हूँ आप बिल्कुल उत्तर देते हैं उसके, लेकिन मैं चाहूँगा कि जितने लोग क्लास देखते हैं सब लोग उस प्रश्नों का जवाब दें कमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ सेशन को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करने की कोशिश करें। आप सबका एक जो प्रमुख डाउट है कि सर पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी, जैसा मैंने पिछली क्लास में भी बताया था, अगर आप टेलीग्राम पे जाके मुकुल भारद्वाज geography नाम से सर्च करेंगे तो मेरा एक चैनल है जो डेडिकेटली अपन ने इसी सेशन के लिए बनाया है, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी क्लासेस की। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के साथ और आनंद लेते हैं geography का। StudyIQ IAS Hindi माध्यम के छात्रों के लिए फाउंडेशन प्रोग्राम लाया है। जिन लोगों ने भी अभी तक एडमिशन नहीं लिया है वो जल्दी ही एडमिशन ले लीजिए, नहीं तो अब अपनी आपकी क्लासेस क्या होगा, छूटना शुरू हो जाएगा। बहुत जल्दी कीजिए एडमिशन लेने के लिए। और एडमिशन लेते टाइम एक बात ज़रूर ध्यान रखिए, आपको ये प्राइस पे नहीं करनी है तीस हज़ार पाँच सौ रुपये जो कोर्स की प्राइस है। आपको क्या पे करना है, अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। और ये प्राइस इतना कम कैसे होगी जब आप कोड कौन सा यूज़ करेंगे? कोड आपको यूज़ करना है एम बी लाइव। कौन सा कोड यूज़ करना है? M B live. चलिए आगे की ओर, ये वो दो किताबें हैं। भूगोल का मूलभूत सिद्धांत, आप बार बार पूछते हैं सर किताबों के नाम बता दीजिए। StudyIQ की किताबें हैं, StudyIQ द्वारा प्रकाशित ये किताबें हिंदी माध्यम के लिए किताबें हैं। भूगोल, मूलभूत सिद्धांत, तथ्य एवं संकल्पनाएं। साथ ही साथ हम दूसरी जो किताब है जो हम बाद में शुरू करेंगे उसका नाम है भारत का भूगोल, और इसके भी हम तथ्य और मूलभूत सिद्धांतों की बात यहाँ पे करेंगे। तो दोनों किताबें आप ले लीजिए, अमेजन और फ्लिपकार्ट पे आपको मिल जाएंगी ये दोनों किताबें। आपको पता है कि हम लोग क्लास कैसे शुरू करते हैं। हम लोग क्लास हमेशा पहले का रिवीजन करते हुए बढ़ते हैं। हमारी ये फर्स्ट क्लास हट चुकी है, सेकंड क्लास से हम लोगों ने अब रिवीजन शुरू कर दिया। पहली क्लास का सफिशिएंट रिवीजन हो चुका है। अब आपको जियो का मतलब अच्छे से जान चुके हैं आप लोग। अब आपको मैं रात में उठा के नींद में भी पूछूं जियो का मतलब क्या है तो आप बता सकते हैं सर ऐसी आकृति जो कैसी हो, पृथ्वी के समान हो। उसके बाद हम लोग बात कर रहे थे तारे की उत्पत्ति के बारे में, हम लोग बात कर रहे थे ब्रह्मांड की उत्पत्ति में हम लोग तारे की उत्पत्ति के बारे में बात कर रहे थे, जहाँ पे हमने तारे का जन्म से लेकर मृत्यु तक का सफर हमने देखा था। तारा सबसे पहले क्या बनता है? तारा सबसे पहले बनता है निहारिका। निहारिका कैसे बनता है? बिग बैंग का वो छोटा सा टुकड़ा और उसके चारों तरफ घूमते हुए धूल के कण, वो बादल, उससे किसका निर्माण होगा? उससे निर्माण होगा निहारिका का निर्माण।
ये गर्भावस्था है। इसके बाद तारा बढ़ते हुए कहाँ पहुंचेगा, प्रोटो स्टार या जिसको आदि तारा भी कहा जाता है। यहाँ पे इसके पास अब क्या आ चुकी है, इसकी कोर बन चुकी है। इसके बाद लाल दानव तारा या रेड जायंट स्टार बन जाएगा जब इसके पास क्या होनी शुरू हो जाएगी, हाइड्रोजन हीलियम में परिवर्तित होना शुरू हो जाएगी। हाइड्रोजन जब हीलियम में परिवर्तित होगी तो क्या होगा, दो हाइड्रोजन के अणु H2 प्लस H2 ये क्या बनाएंगे, हीलियम बनाएंगे और साथ ही बहुत आ, क्या रिलीज करेंगे, क्या उत्सर्जित करेंगे, बहुत सारी ऊर्जा को ये उत्सर्जित करेंगे। आपने कमेंट में उससे पूछा था कि सर ऐसा कैसे होता है, तो मैं आपको बता देता हूं। ऐसा कुछ इस प्रकार होता है, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये जब दोनों मिलते हैं तो क्या बनाएंगे, ये बनाएंगे आपका हीलियम, और साथ ही साथ क्या और मिलेगी आपको, ऊर्जा भी मिलेगी, या जिसको मैं कहूँ क्या, एनर्जी। यहाँ पे आपको क्या मिलेगी, एनर्जी। और एनर्जी सूर्य से हमको किस रूप में मिलती है, एक तो मिलती है हमको ऊष्मा के रूप में या कहूँ हीट के रूप में, और दूसरी हमको मिलती है प्रकाश या मैं कहूँ लाइट। तो ये कुछ कार्य हो रहा होता है सूर्य में। लाल दानव तारे के बाद हमने पढ़ा था क्या होगा, लाल दानव तारे के बाद ये जो भी होगा वो उस बात पे डिपेंड करेगा कि उसके द्रव्यमान क्या है। उसका द्रव्यमान अगर सूर्य के द्रव्यमान से बहुत ज़्यादा है तो क्या होगा, सूर्य के द्रव्यमान से ज़्यादा होगा तो वो किस में बदलेगा, वो बदलेगा सुपरनोवा में। और सुपरनोवा का अगर द्रव्यमान सूर्य से दो तीन गुना ज़्यादा है या दो तीन गुना कम है, अगर ज़्यादा है तो बदलेगा ब्लैक होल में, और अगर कम है तो वो किस में बदलेगा, न्यूट्रॉन तारे में वो बदल जाएगा। इसके बाद अगर सूर्य के द्रव्यमान के बराबर या सूर्य के द्रव्यमान के बराबर है इस लाल दानव तारे का द्रव्यमान, तो ये बदलेगा श्वेत बामन तारे में, या मैं कहूँ श्वेत बौना तारा, और वो श्वेत बौना तारा अपनी मृत्यु पे क्या बन जाएगा, काला बौना तारा। तो सूर्य अब की जब मृत्यु होगी तो वो किसमें परिवर्तित हो जाएगा, काले बौने तारे में। आगे हम बात करें, आगे हमने बात करी थी कुछ तारामंडल और नक्षत्र मंडलों की। तारामंडल में हमने बात करी थी सप्तऋषि मंडल की, जिसमें सात तारे हैं, और यहीं पे हमने बात करी थी ध्रुव तारे की, जो उत्तर दिशा में स्थित है और जिसको हम नॉर्थ स्टार या पोल स्टार भी कहते हैं। कुछ तारे मंडलों की बात करी थी जो आपने ये डायग्राम से समझ लिया होगा। आगे चलते आगे हमने सौर मंडल की बात करी थी, और सौर मंडल में हमने देखा था कुछ ग्रह हैं और कुछ उपग्रह हैं। ग्रह क्या होते हैं, जिनके पास अपना एक बड़ा आकार होता है और साथ ही साथ अपनी एक, एक कक्षा होती है। उस कक्षा में वो क्या करते हैं, सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा लगाते रहते हैं। इसके बाद हमने बात करी थी बौने ग्रहों की। बौने ग्रह के पास आकार होता है लेकिन ग्रहों से वो छोटे होते हैं, साथ ही साथ उनके पास क्या नहीं होती, उनके पास एक निश्चित कक्षा नहीं होती जिससे वो सूर्य की क्या करें, चारों तरफ परिक्रमा करें। इसके बाद हमने बात करी थी सूर्य की। सूर्य क्या है, सूर्य एक तारा है जो कहाँ पर स्थित है, सौर मंडल के केंद्र में स्थित है। अगर वहाँ के केंद्र का तापमान मैं आपको बताऊं तो कितना है, पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस, और वहाँ की सतह का तापमान करीब करीब साढ़े पाँच हजार डिग्री सेल्सियस।
ये हमारी बात हो चुकी थी। सूर्य की आयु, सूर्य कब पैदा हुआ? आज से पांच अरब वर्ष पूर्व पैदा हुआ। और जबकि बिग बैंग कब हुआ था? बिग बैंग हुआ था तेरह दशमलव आठ अरब वर्ष पूर्व हुआ था। सूर्य की परतें दो भागों में विभाजित की गई है वैज्ञानिकों द्वारा। वो कौन सी दो भाग हैं? पहला है आंतरिक भाग, दूसरा है बाहरी भाग। आंतरिक भाग को फिर से हमने तीन भागों में विभाजित किया। कौन कौन सा आंतरिक भाग कितने भागों में विभाजित है? तीन भागों में। पहले हमने बात करी थी कोर की, या जिसको क्रूड भी कहा जाता है। दूसरी हमने बात करी थी विकिरण क्षेत्र या जिसको रेडिएशन जोन कहते हैं। तीसरी बात करी थी संवहन क्षेत्र की, या जिसको कन्वेक्शन एरिया या कन्वेक्शन एरिया भी कहते हैं। फिर हमने बात करी थी बाहरी परतों की। बाहरी परतों में हमने दो मंडल पढ़े थे। पहला मंडल था प्रकाश मंडल, दूसरा था वर्ण मंडल, तीसरा हमने संक्रमण क्षेत्र और चौथा कोरोना की बात की थी। इसके बाद हमने देखा था जो केंद्र के पास स्थित है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम कोर बोलते हैं। और वहां का तापमान कितना है? बहुत अधिक है, करीब करीब पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस के आसपास आपको यहाँ पे तापमान देखने को मिलेगा। और ये तापमान क्यों है? नाभिकीय अभिक्रियाओं द्वारा। अभी हमने देखा हाइड्रोजन और हाइड्रोजन हीलियम जब बनती है तो साथ में क्या निकलेगी? बहुत सारी ऊष्मा निकलेगी। इसके बाद हमने बात करी थी विकिरण क्षेत्र की। विकिरण क्षेत्र में क्या होगा? ऊर्जा का स्थानांतरण होगा। किस प्रकार होगा? विकिरण के माध्यम से ऊर्जा का स्थानांतरण होगा। और यहाँ पे विकिरण किस माध्यम से निकलती है? फोटोन। फोटोन के द्वारा ये निकलती है। फोटोन क्या है? लाइट के छोटे छोटे पैकेट्स को हम क्या कहते हैं? फोटोन कहते हैं। और यहाँ पे तापमान अब कितना हो चुका है? दो से सात मिलियन डिग्री सेल्सियस के आसपास तापमान पहुंच चुका है। संवहन क्षेत्र, संवहन भी क्या है? एक प्रकार का ऐसा माध्यम है जिससे ऊष्मा का क्या हो सके, स्थानांतरण हो सके। यहाँ पे तापमान आपको मिलेगा दो मिलियन डिग्री सेल्सियस। और यहाँ पे अब गैसें कैसी हो चुकी हैं? गैसें हो चुकी हैं आयनीकृत गैसें। और यहाँ पे कौन सी गैसें आपको मिलेंगी? हाइड्रोजन और हीलियम गैसें आपको मिलेंगी। फिर हमने बात करी थी बाहरी परतों में सबसे पहले प्रकाश मंडल की। यहाँ पे प्रकाश की किरणें किस रूप में निकलेंगी? विकिरण के रूप में निकलेंगी। और यहाँ पे तापमान आपको मिलेगा बासठ से सैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास। फिर हम वर्ण मंडल पे पहुंचे। ये प्रकाश मंडल से इक्कीस सौ किलोमीटर ऊंचाई पर स्थित है और यहाँ का तापमान आप देखोगे तो कितना मिलेगा? सैंतीस सौ से सतहत्तर सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास इसका तापमान आपको देखने को मिलेगा। फिर हमने संक्रमण क्षेत्र की बात करी थी। यहाँ पे सिर्फ हमने तापमान पढ़ा था और तापमान कितना था? सतहत्तर सौ से पांच लाख डिग्री सेल्सियस। यहाँ पे तापमान क्या हुआ? लगातार बहुत तेजी से बढ़ गया। और मैं बात करूं कोरोना, जो सूर्य के एकदम बाहरी परत है, जिसको नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता। कब देखा जा सकता है? जब क्या हो, ग्रहण हो। और जब ग्रहण होगा तभी आप इसको देख सकते हैं। अगर आपको बिना ग्रहण के देखना है तो साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट आपको पहनने पड़ेंगे, तब आप इसको देख पाएंगे। और यहाँ पे तापमान कितना आपको मिलेगा? पांच लाख डिग्री सेल्सियस के आसपास आपको तापमान देखने को मिलेगा। हमने सौर कलंकों की बात करी थी कि जब चुंबकीय क्षेत्र बहुत ज्यादा मजबूत हो जाता है तो वो गैसों को उत्सर्जित नहीं होने देता, और जब गैसें उत्सर्जित नहीं होती हैं तो आसपास के क्षेत्र के मुकाबले उस जगह का तापमान करीब पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस कम होता है और ये अस्थायी होते हैं। और एक सौर कलंक वर्ष करीब करीब कितने साल का होता है? बाईस वर्षों का होता है। उसके बाद हमने बात करी थी सौर पवनों की। सौर पवने क्या हैं? सौर पवने प्लाज्मा की एक धारा है जो बहुत अधिक गर्म हो जाती है और अब सूर्य का गुरुत्वाकर्षण इन्हें और नहीं रोक पाता। इनको हम क्या कहते हैं? सौर पवने कहते हैं। ये मैं फिर से आपसे कह रहा हूं कि सौर पवने थोड़ा सा ध्यान से देखना, क्योंकि आज जब हम पृथ्वी के वायुमंडल को पढ़ेंगे तब वापस से मैं सौर पवनों को लेके आऊंगा आपके सामने। उसके बाद हमने बात करी थी ध्रुवीय ज्योतियां, जिसको अंग्रेजी में अरोरा भी कहा जाता है। यहाँ पे सौर ज्वाला के जो आवेशित कण हैं, जब वो वायुमंडल में गैसों के साथ क्रिया करते हैं तो एक विशेष प्रकार की रोशनी हमको मिलती है। वो विशेष प्रकार की रोशनी कुछ इस प्रकार की दिखती है। अगर ये उत्तरी ध्रुव के आसपास है तो इसको क्या बोलोगे आप? अरोरा बोरियोलिस। और अगर दक्षिणी ध्रुव के आसपास है तो इसको आप क्या बोलोगे? अरोरा ऑस्ट्रेलिस। इसके बाद हमने ग्रहों की बात करी थी। ग्रह कितने? आठ और पांच बौने ग्रह हमारे सौरमंडल में स्थित हैं। ग्रह कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, पहला आंतरिक ग्रह और दूसरा बाह्य ग्रह। आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह हमने कैसे मापे? पहला तो हमको ये याद होना चाहिए कि बीच में मंगल और बृहस्पति के बीच में कौन सी पट्टी मिलेगी? क्षुद्र ग्रह की पट्टी आपको मिलेगी। इससे पहले अगर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा बुध देखने को मिलेगा, शुक्र देखने को मिलेगा, पृथ्वी देखने को मिलेगी और मंगल। और इसके बाद अगर आप देखोगे तो आपको बृहस्पति देखने को मिलेगा, बृहस्पति के बाद यहाँ पे शनि देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको यूरेनस देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको नेपच्यून देखने को मिलेगा। ये जो क्षुद्र ग्रह के इस तरफ जो सूर्य से दूर स्थित ग्रह इनको बाहरी ग्रह कहा जाता है, जबकि सूर्य के नजदीक जो ग्रह है उनको हम कौन से ग्रह कहेंगे? आंतरिक ग्रह कहेंगे। इसका इसके बाद हमने इन दोनों के बीच में डिफरेंस पढ़ा था, आंतरिक ग्रह और बाहरी ग्रहों के बीच में। आंतरिक ग्रह किसके समान होते हैं? पृथ्वी के समान, और जबकि ये बाहरी ग्रह बृहस्पति के समान आपको पाए जाते हैं। यहाँ पे आपको ठोस सतह देखने को मिलेगी, यहाँ पे आपको गैसीय सतह देखने को मिलेगी। ये बहुत ज्यादा सघन होते हैं, ये कम घने होते हैं, ये सूर्य के बहुत समीप आपको देखने को मिलेंगे, सूर्य से दूर है। चूंकि इनकी सतह कैसी है? ठोस है, इसलिए इनको स्थलीय ग्रह कहा जाता है। ये आकार में बहुत बड़े हैं, इसलिए इनको जोवियन ग्रह या जियांट ग्रह, जियांट प्लेनेट भी इनको कहा जाता है। उसके बाद हमने बात करी थी बुध के बारे में। बुध जो कि सूरज के सबसे समीप है, सबसे छोटा ग्रह है, लेकिन ये सबसे गर्म नहीं है, ये सबसे तीव्र ग्रह है जो सूर्य की परिक्रमा मात्र कितने दिनों में कर लेता है? अट्ठासी दिनों में कर लेता है। क्या इसका कोई उपग्रह? बुध का कोई उपग्रह नहीं है। बुध के बाद हमने बात करी थी शुक्र की। शुक्र को क्या कहा जाता है? शुक्र को पृथ्वी की जुड़वा कहा जाता है या पृथ्वी की बहन भी इसको कहते हैं। इसी हम सांझ का तारा या मॉर्निंग भोर का तारा भी हम इसको कहते हैं। इसका परिक्रमण दिवस अब कितना हो चुका है? 225 दिन हो चुका है। ये सबसे गर्म ग्रह है। साथ ही साथ इसका वातावरण किससे बना हुआ है? इसका वातावरण कार्बन डाइऑक्साइड से बना हुआ है। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात हमने पढ़ी थी, इसका जो परिक्रमा करने का जो डायरेक्शन है, जो दिशा है, वो कैसे आपको मिलेगी? पूर्व से पश्चिम। जबकि बाकी सारे ग्रह पृथ्वी की हम बात करें तो पृथ्वी की दिशा कैसे है? पश्चिम से पूर्व की ओर है। उसके बाद हमने पृथ्वी की बात करी थी। पृथ्वी सबसे पांचवा सबसे बड़ा ग्रह और तीसरे नंबर पे स्थित है। साथ ही साथ इसकी आकृति आप देखोगे तो भूआभ दिखेगी। इसको नीला ग्रह भी कहते हैं। नीला ग्रह इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या स्थित है? जलवाष्प, पानी यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पे वायुमंडल है और वायुमंडल में बहुत सारी गैसें जैसे nitrogen, oxygen, carbon dioxide, argon आपको देखने को मिलेंगी। इसका एक प्राकृतिक उपग्रह भी है जिसको हम चंद्रमा के नाम से जानते हैं।
इसके बाद हमने बात करी थी मंगल ग्रह की, जिसको लाल ग्रह भी कहते हैं। लाल ग्रह इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे लौह खनिज प्रचुर मात्रा में मौजूद है। साथ ही साथ ये बुध के बाद बड़ा ग्रह है, इसलिए इसको दूसरा छोटा ग्रह भी कहा जाता है सौर मंडल का। इसका परिक्रमण दिवस अब छह सौ सत्तासी दिवस का हो चुका है। साथ ही साथ इसके दो उपग्रह आपको देखने को मिलेंगे, फोबोस और डिमोस आपको देखने को मिलेगा। बृहस्पति जो हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, यहाँ पे कोई ठोसी सतह नहीं है। वायुमंडल में आज भी हाइड्रोजन और हीलियम स्थित है। परिक्रमण काल अब बारह वर्ष का हो चुका है और इसके कितने उपग्रह ज्ञात हैं? पचहत्तर उपग्रह हमको ज्ञात हैं। इसके बाद हमने शनि की बात करी थी, जो कि दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है, कोई इसके पास भी कोई ठोस सतह नहीं है, घनत्व में सबसे कम है। इसका परिक्रमण काल अब उनतीस वर्ष का हो चुका है और इसके ज्ञात उपग्रह कितने हैं? उनकी संख्या है तिरपन। इसके बाद हमने अरुण ग्रह या यूरेनस की हमने बात करी थी, ये तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है, इसके पास भी कोई ठोस सतह नहीं है। ये भी जब परिक्रमा करता है सूर्य की तो कैसे घूमता है? पूर्व से पश्चिम की ओर ये घूमता है। अब आप मुझे बताइए, क्या सूर्य की परिक्रमा करते समय पूर्व से पश्चिम घूमता है या अपनी धुरी पे जब घूमता है तब पूर्व से पश्चिम घूमता है? ये आप कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए। अच्छा, ये अपनी धुरी पर पृथ्वी साढ़े तीस डिग्री झुकी हुई है और ये अपनी धुरी पर कितना झुका हुआ है? नब्बे डिग्री झुका हुआ है। इसको आइस जायंट के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद हमने लास्ट ग्रह नेपच्यून की बात करी थी, सौर मंडल का आखिरी ग्रह है। साथ ही इसको किसका जुड़वा भी कहा जाता है? इसको यूरेनस या अरुण ग्रह का जुड़वा भी इसको कहा जाता है। उसके बाद हमने सौर मंडल के कुछ अन्य सदस्यों के बारे में बात करी थी कल, जिसमें हमने सबसे पहले क्षुद्र ग्रह या एस्टेरॉइड की बात की थी। ये क्या है? एक चट्टानी पिंड है जो किसकी परिक्रमा कर रहे हैं? जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं। इनको आप लघु ग्रह के नाम से भी जानते हैं। ये किसके अवशेष हैं? सौर मंडल का जब निर्माण हुआ था तब जो अवशेष बच गए वो क्या है? ये क्षुद्र ग्रह के नाम से जानते हैं। और इसकी प्रमुख पट्टी आपको देखने को कहाँ मिलेगी? मंगल और बृहस्पति के बीच में देखने को मिलेगी। इसके बाद हमने बात करी थी धूमकेतु की। धूमकेतु पे हमारी बात हुई थी कि ये जमी हुई गैसें, जमी धूल या चट्टान से बने हुए पिंड हैं जो किसकी परिक्रमा करते हैं? सूर्य की परिक्रमा करते हैं। और जब ये सूर्य की तरफ जाने की कोशिश करते हैं तो किसका निर्माण करते हैं? पूंछ का निर्माण करते हैं। और हमेशा पूंछ की दिशा कहाँ पे होगी? सूर्य के विपरीत दिशा में इसकी पूंछ की दिशा होगी। उसके बाद मैंने बताया था आपको नोट्स कैसे बनाने हैं। आशा करता हूँ आपने अपनी कॉपी में ऐसे ही नोट्स बनाए होंगे। इसके बाद हमारी बात हुई थी तीन बड़े कंफ्यूजिंग शब्दों के बारे में जिनको हमने जाना था, उल्काभ, दूसरा था उल्का और तीसरा था उल्का पिंड। उल्काभ क्या थे? उल्काभ अंतरिक्ष में उपस्थित क्या थी? चट्टाने थी। अंतरिक्ष में उपस्थित चट्टाने जब किसी ग्रह या पृथ्वी जैसे ग्रह के किसी वातावरण या वायुमंडल में जब आ जाएंगी तो उन्हीं उल्काभ को आप क्या कहोगे? उनको उल्का कहोगे। और वही उल्का जब वायुमंडल से पास होते हुए या वायुमंडल को चीरते हुए जब सतह पे आके गिरेंगे तो उन्हीं को आप क्या कहोगे? उल्का पिंड कहोगे। उल्काभ की अगर आकृति की बात करें तो धूल के कण से लेकर एक छोटे क्षुद्र ग्रह के बराबर हो सकते हैं। इन्हीं को उल्काभ को आप इंग्लिश में बोलोगे मेटेरॉइड, उल्का पिंड को आप बोलोगे मेटेरॉइड और उल्का को बोलोगे मैट्योर। ये तीनों बड़े कंफ्यूजिंग शब्द हैं, ये आपको याद होने चाहिए। मैंने आपसे एक सवाल भी पूछा था जिसका आप कुछ लोगों ने जवाब भी दिया कि क्या सारे उल्का पिंड उल्काभ हैं?
साथ ही साथ क्या इसका उल्टा भी सही होगा? सारे उल्का उल्का पिंड हैं। अगर आपने जवाब नहीं दिया तो आज फिर से आप कमेंट सेक्शन में मेरे को ये बता सकते हैं। ये इस डायग्राम की हमने बात करी थी कि मेटेरॉइड या जिसको हम उल्काप कहते हैं वो अंतरिक्ष में उपस्थित चट्टानें जब किसी वायुमंडल में आ गए तो उनको उल्का बोलोगे या मीटियोर बोलोगे, और वायुमंडल में आने के बाद अगर इस सतह पर गिर जाते हैं तो उनको आप मीटियोराइट या उल्का पिंड कहोगे। यहाँ तक हमारी बात हो चुकी थी जो आपको क्लियर है। उसके बाद हमने ये बात करी थी जो काफ़ी कंसेप्चुअल चीज़ थी कि सौरमंडल की उत्पत्ति और विकास कैसे हुआ। इसमें हमने कुछ परिकल्पनाएं पढ़ी थी। सबसे पहले हमने पढ़ा था गैसीय परिकल्पना जो किसने दी थी हमको, एमेनुअल कांत ने दी थी। इन भाई साहब के अनुसार सबसे पहले क्या था, एक गैस का बादल था जो लगातार घूमने लगा और जब घूमने लगा तो गुरुत्वाकर्षण बल उसमें आने लगा। गुरुत्वाकर्षण बल और अभिकेंद्रीय बल के कारण पहले बीच में सघन जो बना उसको आप सूर्य के नाम से जानते हैं, और साथ ही साथ जो छोटे छोटे धूल के बादल थे वो बादल किसमें परिवर्तित हो गए, ग्रहों में परिवर्तित हो गए, और वो आज भी घूम रहे हैं। किसके चारों तरफ घूम रहे हैं? वो सूर्य के चारों तरफ घूम रहे हैं। ये बात हमको किसने बताई थी? कांत साहब ने। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इन्होंने परिकल्पना कब दी थी? ये दी थी 1755 में। तब किसका शासन था? चर्च का शासन था यूरोप में। उसके बाद हमने नेबुला या निहारिका परिकल्पना की बात करी थी जो किसने दी थी, जो हमको लाप्लास ने दी थी, और कर में हमको ये परिक्रमा दी थी। इन्होंने बताया था कि धुरी पे घूमता हुआ एक विशाल नेबुला था, एक बादल था जिसमें गैस और धूल के कण थे, कुछ चट्टानें मौजूद थी। ये वृत्ताकार गति में गति कर रहा था और विकिरण के माध्यम से यहाँ पे क्या हो रहा था, ऊष्मा का ह्रास हो रहा था, ऊष्मा की कमी आ रही थी। तथा शीतलन की जब प्रक्रिया शुरू हो गई तो शीतलन के कारण क्या हुआ, इसकी आकृति छोटी होती गई और छोटी होने के साथ साथ इसमें क्या हुआ, जो बाहर की जो परत है वो ठंडी हो गई और अंदर की जो केंद्र के आसपास की जो परतें हैं वो कैसी हैं, गर्म हैं। तो इस प्रकार इन्होंने बताया कि हमारे सौरमंडल का क्या हुआ, विकास हुआ। उसके बाद हमने बात करी थी प्लेनेटेसिमल या शिशु ग्रह परिकल्पना जो 1905 में दी गई कैमरलिन द्वारा। कैमरलिन और मॉल्टन दो साइंटिस्ट थे, उन्होंने दी थी। उन्होंने ये कहा था कि सूर्य और सूर्य के जैसा एक तारा जब सूर्य से आके टकराया तो सूर्य के कुछ टुकड़े हो गए। वो तारा उन टुकड़ों को अपने साथ ले जाना चाह रहा था, लेकिन सूर्य ने अपने गुरुत्वाकर्षण बल के कारण उन टुकड़ों को अपने से दूर नहीं जाने दिया और वो टुकड़े आज भी क्या कर रहे हैं, सूर्य की परिक्रमा लगा रहे हैं। इस प्रकार कैमरलिन और मोल्टन ने समझाया 1905 में कि सौर सौर मंडल की उत्पत्ति या इसका विकास कैसे हुआ। इसके बाद हमने बात करी थी बिग बैंग सिद्धांत की। बिग बैंग सिद्धांत आपने बताया किसने दिया था? हाँ बिल्कुल, वो कमेंट में आपको आज फिर से बताना है, और जिन लोगों ने नहीं बताया आप फिर से बताइए बिग बैंग का सिद्धांत कब दिया और किसने दिया। बिग बैंग के सिद्धांत को हम एकाकी सिद्धांत भी कहते हैं। इसके अनुसार ब्रह्मांड का पूरा आयतन, पूरा द्रव्यमान कहाँ स्थित था, एक छोटे से बिंदु पे आके अवस्थित हो गया, और ये बिंदु अधिक तापमान के कारण इसमें विस्फोट हुआ और विस्फोट होने के कारण छोटे छोटे कण बने, उन छोटे छोटे कणों के आसपास बहुत सारे धूल के कण जमा हुए जो नेबुला बने, और नेबुला से फिर धीमे धीमे क्या बने, ग्रह वो बन गए। इसी प्रकार इसने बताया कि हमारे सौरमंडल का क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। इसकी अगर मैं आयु बताऊं तो यहाँ पे इन्होंने आयु बताई है तेरह दशमलव आठ अरब वर्ष पूर्व। इसको एकाकी सिद्धांत या एकल बिंदु सिद्धांत भी कहते हैं। बिग बैंग सिद्धांत तक हमारी बात हो चुकी थी।
आज हमको जो शुरू करना है वो शुरू करना है पृथ्वी, जो हमारा ग्रह है। अगर सूर्य सौर मंडल में मैं आपको बताऊं पृथ्वी की स्थिति, तो सौर मंडल में पृथ्वी की स्थिति आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको सूर्य देखने को मिल रहा है। सूर्य से पहला ग्रह आपको कौन सा मिलेगा? बिल्कुल सही। दूसरा कौन सा मिलेगा? बिल्कुल सही। और तीसरे नंबर पे आपको क्या मिलेगा? तीसरे नंबर पे आपको मिलेगी पृथ्वी, जो हमारा घर है, जो हमारा क्या है? घर, पृथ्वी। पृथ्वी, इसकी आकृति कैसी है? इसकी आकृति है भू आभ, या इसी को अपन किस नाम से भी जानते हैं? इसी को हम जियोइड के नाम से भी जानते हैं। पृथ्वी को और किस नाम से जाना जाता है? पृथ्वी को जाना जाता है नीले ग्रह के नाम से। क्यों बोला जाता है इसको नीला ग्रह? क्योंकि यहाँ पे क्या मौजूद है? यहाँ पे जल मौजूद है, यहाँ पे पानी आपको मिल जाएगा। ये किस कितने नंबर का बड़ा ग्रह है? ये पांचवा सबसे बड़ा ग्रह आपको देखने को मिलेगा। इसके कितने उपग्रह हैं प्राकृतिक? इसका एक प्राकृतिक उपग्रह जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है चंद्रमा। यहां तक की बात आप सब अच्छे से जानते हैं। कल हमारी एक और बात हुई थी कि पृथ्वी पे तीन चीजें आपको स्पेशली देखने को मिलेंगी। वो तीन चीजें क्या थी? पृथ्वी पे आपको मिलने देखने को मिलेगा स्थल मंडल, या जिसको इंग्लिश में बोला जाता है लिथोस्फेयर। पृथ्वी पे आपको देखने को मिलेगा वायुमंडल, या इसी को बोला जाता है एटमॉस्फेयर। इसके साथ ही साथ पृथ्वी पे हमको जलमंडल देखने को मिलेगा, या इसी को क्या बोला जाता है? इसी को बोला जाता है हाइड्रोस्फीयर। क्या बोलते हैं हम इसको? हाइड्रोस्फीयर। और जहां पे ये तीनों मंडल आके मिलते हैं, ये वाला जो हिस्सा आपको दिख रहा है यहाँ पे, इसको हम किस नाम से जानते हैं? इसको हम जानते हैं जैव मंडल, या इसको कहा जाता है बायोस्फीयर। ये हमारी बात हो चुकी थी, आशा करता हूं आपको याद होगी। ये वाला जो एरिया जहाँ पे आपको तीनों चीजें मिलनी चाहिए, आपको स्थल मंडल भी मिलना चाहिए, आपको वायुमंडल भी मिलना चाहिए, साथ ही साथ आपको जल मंडल भी मिलना चाहिए, तभी आप जीवन की परिकल्पना, जीवन की कल्पना तभी कर सकते हैं। ठीक है, हमने ये भी बात की थी कि पृथ्वी के अलावा और जगह आप देखोगे, अगर मैं बात करूं मंगल ग्रह या मंगल के अलावा मैं बृहस्पति की बात करूं या बुध की बात करूं, किसी भी ग्रह की बात करूं, तो वहां पे हो सकता है स्थलमंडल आपको मिल जाए। वायुमंडल अगर वहां पे मिलेगा तो वहां पे गैसें कौन सी नहीं होगी, वहां पे गैसें ऑक्सीजन नहीं होगी, जो जीवनदायिनी गैस है वो नहीं होगी। साथ ही साथ वहां पे और क्या नहीं होगा, वहां पे जल मंडल नहीं होगा, जल की मौजूदगी नहीं होगी, और जल की मौजूदगी के बिना हम वो कभी भी जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। जब हम आगे पढ़ेंगे तो हम पाएंगे कि सबसे पहले जब जीवन पृथ्वी पे आया तो सिर्फ कहाँ तक सीमित था, वो सिर्फ जल तक सीमित था, जल के बाहर जीवन नहीं था। लेकिन धीमे धीमे जल के बाहर जीवन आने लगा और हम जैसे जीव आने लगे। हम भी क्या एक जीव ही तो हैं, और हम तो बहुत बाद में आए। हम वो आपने टेबल अगर देखी है पृथ्वी का भूवैज्ञानिक इतिहास, तो उसमें हम तो बयालीस सौ वर्ष पहले हम लोग अवतरित हुए हैं, जिसमें जिनको आप क्या कहते हो, होमोसेपियन सेपियन हम जिसको, या आधुनिक मानव जिनको कहा जाता है। तो ये डायग्राम आपको अच्छे से याद होगा। तो चलते हैं इसके बारे में और पढ़ते हैं हम लोग। ये डायग्राम कुछ ऐसा है, आप अपनी कॉपी में इस तरीके के डायग्राम बनाई है। साथ ही साथ जब आप परीक्षा देने भी जाएं, मुख्य परीक्षा में जब आप उत्तर लेखन करें तो इस प्रकार के इन्हीं को कहा जाता है फ्लो चार्ट या इन्हीं को कहा जाता है इन्फोग्राफिक्स। हम मैं बहुत सारी चीजें अपन एक छोटे से डायग्राम में बना सकते हैं। और UPSC के में क्या होता है, UPSC की जब आपको कॉपी मिलेगी तो कॉपी कैसी होती है आपने शायद सबको पता होगा। वो कॉपी आपको कुछ इस तरह की देखने को मिलेगी और यहाँ पे आपको अपना उत्तर लिखना होगा। तो यहाँ पे ए फोर साइज का ये पेज होगा और यहाँ पे बीच में आपको जब उत्तर लिखना है तो छोटी छोटी जगह को आपको क्या करना है, प्रयोग में करना है। इतनी छोटी जगह में आपको क्या बना लेना है, अपना डायग्राम बना देना है, आपको अपना चित्र बना देना है जो उत्तर के अनुसार जो सही हो। अब उस चित्र में या उस इन्फोग्राफिक्स में अगर हम ऐसे चित्रों का प्रयोग करते हैं तो क्या होगा, एग्जामिनर को पता लग जाएगा कि आपको चीजें आती हैं। साथ ही साथ आप बहुत बड़ी चीज लिखते उसके मुकाबले आपने चित्र से वो सारी चीजें समझा दी। तो कोशिश कीजिए करें आप अपने नोट्स में भी इस प्रकार की चीजें बनाएं। अब हमको ये तो पता चला कि पृथ्वी पे क्या है, पृथ्वी पे तीन मंडल देखने को हमको मिल गए। पृथ्वी पे कौन कौन से मंडल देखने को मिले हमको? पृथ्वी पे पहला मंडल था स्थल मंडल, दूसरा मंडल था वायुमंडल और जल मंडल, और इन तीनों के मिलने से क्या बना, जैव मंडल। ठीक है, लेकिन क्या पृथ्वी पे शुरू से जो आज हम स्थल मंडल देखते हैं क्या ये वैसा ही है? क्या पृथ्वी जब पैदा हुई तो आज के जैसा वायुमंडल लेके पैदा हुई? या पृथ्वी पे शुरू से जलमंडल मौजूद था। इन ये अगर ये ऐसा नहीं था तो इसका विकास कैसे हुआ, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, ये अब हम आगे चर्चा शुरू करते हैं। उसमें उस चर्चा में सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि स्थल मंडल का विकास कैसे हुआ। देखिए, जैसे जैसे पृथ्वी ठंडा होना शुरू हुआ तो पृथ्वी का तापमान धीमे धीमे अब कम होना शुरू हुआ है। तो पृथ्वी पहले क्या था, एक बादल था गैसों का, गैसों का बादल था, अब किसमें बदला, वो द्रव में बदला, और पृथ्वी आंशिक रूप से द्रव अवस्था में रह गई। और इसके कारण तापमान में जब अधिकता होगी तो क्या होगा, घनत्व क्या होगा, घनत्व जिसका ज्यादा होगा वो केंद्र के पास चला जाएगा और जो जिसका घनत्व कम होगा वो केंद्र से दूर रहेगा। इसको हम ऐसे समझने की कोशिश करें कि आपने एक बाल्टी ले रखी है, आपने क्या ले रखी है, आपके पास है एक बाल्टी। इस बाल्टी में आपने क्या भर दिया, इसमें आपने भरा हुआ है पानी। इस बाल्टी में क्या है, पानी। आपने ऊपर से इसमें क्या डाल दिया, इसमें आपने डाल दिए धूल के कण, धूल के कण, ठीक है। धूल के कण डालने के बाद आपने क्या किया, इस बाल्टी को इस प्रकार हाथ से ये पानी मिला, पानी में धूल के कण सारे आपने क्या किए, मिला दिए। थोड़ी देर इसको रख दिया। रखने के बाद जब आप इसको देखोगे तो आपको ये कैसे दिखेगी, आपको बाल्टी में कुछ इस प्रकार की चीजें आपको देखने को मिलेंगी। ये पानी है, जो सबसे बड़े जो कण होंगे वो आपको एकदम नीचे पैंदे में या बॉटम में देखने को मिलेंगे। जो इससे छोटे कण थे वो आपको इससे ऊपर देखने को मिलेंगे, और जो सबसे छोटे छोटे कण थे वो आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। ये सब ने हमने बचपन में देखा है, इस प्रकार ही होते हैं। ये सब नीचे क्यों आ गए, बड़े कण सब नीचे क्यों आ गए, इनका क्या ज्यादा है, घनत्व इनका ज्यादा है। इनका घनत्व क्या था, इनका घनत्व कम था। जिनका घनत्व कम था वो पैंदे से दूर हैं, और जिनका घनत्व ज्यादा था वो पैंदे के पास हैं। अब सोचिए, ये पृथ्वी का केंद्र है, ये पृथ्वी की सतह है। अब पृथ्वी धीमे धीमे ठंडा होना शुरू हो रही है। अभी ये द्रवीय अवस्था में है, आंशिक रूप से द्रवीय अवस्था में है। द्रव अवस्था में हम इसलिए कह रहे हैं कि पृथ्वी जब द्रवीय अवस्था में थी तो क्या था, कोई भी चीज इधर से उधर जा सकती थी। आपने पानी में दूध डाला तो दूध क्या हुआ, पानी में मिल गया। अब पानी और दूध को आप अलग अलग नहीं कर सकते। एक पतीले में आपने पानी में दूध डाल दिया, पतीला लेके आप कैसे, जब तक उसको आप गर्म नहीं करोगे और पानी का वाष्प बन के पानी नहीं हो जाएगा तब तक आप अलग नहीं कर पाओगे उनको। तो सिमिलरली ये यहाँ पे क्या हुआ, सब क्या है, सब द्रवीय अवस्था में मौजूद है।
द्रवीय अवस्था में जब ये मौजूद थे तो जिनका घनत्व ज्यादा है, मानो इनका घनत्व था V1, जो केंद्र के पास आना शुरू हो गए, और जिनका घनत्व था V2 वो केंद्र से दूर चले गए। और यहाँ पे हमको पता है कि V1 ज्यादा है किसके मुकाबले, V2 के मुकाबले। इसीलिए आज भी आप देखोगे केंद्र के आसपास का जो घनत्व है पृथ्वी में वो ज्यादा देखने को मिलेगा और पृथ्वी की सतह का जो घनत्व है वो आपको कम देखने को मिलेगा। समझ पा रहे हैं बात? तो जब धीमे धीमे इस प्रकार इस प्रकार की चीजें होना शुरू हुआ तो पृथ्वी पे किसका विकास हो रहा है? अब स्थल मंडल का विकास हो रहा है। यहाँ पे अगर आप स्लाइड में भी पढ़ेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है भारी पदार्थ जैसे लोहा पृथ्वी के केंद्र में चले गए और हल्के पदार्थ पृथ्वी की सतह या ऊपरी भाग की तरफ आ गए। समय के साथ ये ठंडे हो गए और ठंडे होने के बाद ये किसमें परिवर्तित हो गए? ठंडे होने के बाद ये हो गए ठोस में परिवर्तित। किसमें परिवर्तित हो गए? ठोस में। और आज वो ये ठोस, इसी को आप क्या कहते हो? स्थल बन गया। ये ऊपर भाग क्या बन चुका है? स्थल बन चुका है। इस प्रक्रिया को हम किस नाम से जानते हैं? विभेदन के नाम से जानते हैं, या इसको अंग्रेजी में मैं कहूं तो इसको क्या कहा जा सकता है? डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन का मतलब इतना सा है कि पृथ्वी के केंद्र के पास आपको वो चीजें मिलेंगी जिनका घनत्व ज्यादा है और पृथ्वी के केंद्र से दूर आपको वो चीजें मिलेंगी जिनका घनत्व कम है। तो V1 ज्यादा होगा किसके मुकाबले? V2 के मुकाबले। V1 घनत्व ज्यादा होगा किसके मुकाबले? V2 के मुकाबले। जैसे जैसे हम केंद्र से दूर जाते जाएंगे घनत्व क्या होगा? जैसे जैसे हम केंद्र से दूर जाते जाएंगे घनत्व कम होता जाएगा। और जैसे जैसे हम परिधि से, पृथ्वी की सतह से केंद्र की ओर जाएंगे तो पदार्थों का घनत्व क्या होगा? बढ़ता जाएगा। इसी प्रक्रिया को जब ये हो रही थी तो इसी प्रक्रिया को क्या नाम दिया गया? इस प्रक्रिया को नाम दिया गया विभेदन। क्या नाम दिया? विभेदन। बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि विभेदन की प्रक्रिया को समझाइए या स्थल मंडल के विकास को आप समझाइए, तो वहां पे आपका जो कीवर्ड होगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट शब्द होगा आपके आंसर में, वो क्या होगा? विभेदन। पृथ्वी की भूपर्पटी के रूप में जब विकसित हो गए और हल्के व भारी घनत्व वाले पदार्थों के पृथक होने की इस प्रक्रिया को किस नाम से जानते हैं? विभेदन के नाम से जानते हैं। तो अब आप बता सकते हैं विभेदन क्या था। आप ये भी बता सकते हैं कि स्थल मंडल का विकास कैसे हुआ। कैसे हुआ स्थल मंडल का विकास? जब पृथ्वी आंशिक रूप से द्रवीय अवस्था में थी तो कौन सी प्रक्रिया वहां पे शुरू हुई? वहां पे विभेदन की प्रक्रिया शुरू हुई। विभेदन की प्रक्रिया क्या होती है? विभेदन की प्रक्रिया का मतलब है जिसका घनत्व ज्यादा है वो आपको केंद्र के पास देखने को मिलेगा और जिसका घनत्व कम है वो आपको सतह के पास देखने को मिलेगा। घनत्व किसका ज्यादा था? घनत्व लोहे का ज्यादा था, इसलिए लोहा आपको कहाँ देखने को मिलेगा? लोहा केंद्र के पास देखने को मिलेगा।
कम घनत्व किसका था? सिलिका का घनत्व काफी कम था। इस वजह से सिलिका कहाँ आपको देखने को मिलेगी? पृथ्वी की सतह के पास आपको देखने को क्या मिलेगी? सिलिका। इस प्रकार किसका विकास हुआ? इस प्रकार विकास हुआ स्थल मंडल का। आशा करता हूं यहां तक आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, विभेदन क्या है और स्थल मंडल का विकास कैसे हुआ। आगे की ओर चलते हैं। आगे की ओर में स्थल मंडल में हम आगे बढ़े। जब अब देखिए क्या हुआ, केंद्र के आसपास या केंद्र के बिल्कुल पास आप देखोगे तो घनत्व ज्यादा है, केंद्र से दूर जाऊंगा तो घनत्व कम हुआ, और दूर जाऊंगा तो घनत्व और कम हुआ, और बहुत सतह पे पहुंच गया तो घनत्व और कम हो गया। इस आधार पे हम जब पृथ्वी की आंतरिक संरचना पढ़ेंगे, मैं तब फिर से ये सारी चीजें बताऊंगा आपको, लेकिन आपको ये समझ में आ रहा है कि जैसे जैसे हम केंद्र से दूर जा रहे हैं क्या हो रहा है, घनत्व कम होता जा रहा है, और जो एकदम हल्के पदार्थ हैं वो पृथ्वी के सतह पे आपको देखने को मिलेंगे, और जो बहुत भारी पदार्थ हैं वो आपको कहाँ देखने को मिलेंगे, केंद्र के आसपास या केंद्र के पास वो आपको देखने को मिलेंगे। तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना कुछ इस प्रकार की दिखाई देती है, जहाँ पे केंद्र के पास आपको भारी पदार्थ देखने को मिलेंगे और केंद्र से दूर आपको देखने को क्या मिलेगा, केंद्र से दूर आपको देखने को मिलेगा हल्के पदार्थ। और इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, विभेदन की प्रक्रिया कहते हैं। एक आपने विभेदन पढ़ लिया, जब कब हो रहा था वो वो हो रहा था जब पृथ्वी किस अवस्था में थी, आंशिक द्रव्य अवस्था में। जब हम आने वाली क्लासों में पढ़ेंगे कि चंद्रमा की उत्पत्ति कैसे हुई, तो चंद्रमा की उत्पत्ति के लिए ये माना जाता है कि जब पृथ्वी क्या था, पृथ्वी और करीब मंगल से दो तीन गुना बड़ा, मंगल से दो तीन गुना बड़ा ग्रह किससे टकराया, पृथ्वी से जब टकराया तो क्या हुआ, एक पृथ्वी का टुकड़ा पृथ्वी से अलग हो गया। पृथ्वी का टुकड़ा पृथ्वी से क्या हुआ, अलग हो गया। अब वो शिशु ग्रह परिकल्पना, प्लेनेटेसिमल परिकल्पना याद कीजिए, जब ग्रह का टुकड़ा इससे अलग हुआ तो ये तारा इसको अपने साथ ले जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कौन नहीं ले जाने देगा, पृथ्वी इसको अपने साथ ले जाने नहीं देगी। तो ये टुकड़ा अलग तो हो गया लेकिन इसको ले जाने नहीं देगी। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ये आज भी किसकी परिक्रमा कर रहा है, आज भी पृथ्वी की परिक्रमा ये कर रहा है। अब एक बात बताइए, कोई भी दो चीजें जब टकराती हैं तो कौन सी ऊर्जा, ऊष्मा ऊर्जा होगी उसके पास। मानिए दो चीजें एक दूसरे से टकरा रही हैं, कॉलिजन इनमें हो रहा है, तो क्या होगी, ऊष्मा मिलेगी इसको, क्या होगी, ऊष्मा मिल जाएगी।
ऊष्मा अगर पृथ्वी को यहाँ पे मिल गई तो फिर से कौन सी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी? यहाँ पे फिर से विभेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। तो ये यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा है कि चंद्रमा की उत्पत्ति के दौरान फिर से क्या शुरू हुआ? विभेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई। किसकी प्रक्रिया शुरू हो गई? विभेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई और पृथ्वी फिर से बहुत सारी परतों में विभाजित हो गई, जिसको हम जानते हैं क्या कहते हैं, हम आगे पढ़ेंगे। उसको बोला जाता है भूपर्पटी बोला जाता है, उसको मेंटल बोला जाता है और उसको कोर बोला जाता है। भूपर्पटी जो एकदम ऊपर आप देखते हैं, इसके नीचे आप जाएंगे तो मेंटल देखने को मिलेगी और कोर देखने को मिलेगी। ये सब चीजें हम आगे पढ़ेंगे, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं स्थल मंडल के विकास की। आशा करता हूँ आपको विभेदन की प्रक्रिया अच्छे से समझ में आ गई। विभेदन दो बार पृथ्वी पे हुआ है। मेनली जो पहला हुआ था वो कब हुआ था? जब पृथ्वी कौन सी अवस्था में थी? द्रव्य अवस्था में थी। तो विभेदन से क्या हुआ, जो भारी भारी जिनका घनत्व था, जो भारी पदार्थ थे वो केंद्र की तरफ चले गए, केंद्र के पास चले गए, और जिनका घनत्व कम था वो आपको सतह के आसपास देखने को मिलेंगे। दूसरा विभेदन की प्रक्रिया कब शुरू हुई? जब चंद्रमा की उत्पत्ति हुई। चंद्रमा की उत्पत्ति टकराने से हुई। टकराने के कारण क्या हुआ? तापमान बढ़ गया। तापमान बढ़ गया, उसके कारण फिर से विभेदन की प्रक्रिया शुरू हुई और विभेदन की प्रक्रिया यहाँ पे हुई। इसी कारण पृथ्वी के किन भागों में हो गई? पृथ्वी में बहुत सारी क्या बन गई? परतें बन गई, जिनको हम भूपर्पटी, मेंटल और कोर के नाम से जानते हैं, क्रस्ट, मेंटल, कोर के नाम से जानते हैं। ये सब चीजें हम आगे भी पढ़ेंगे, लेकिन मैं आशा करता हूं कि आपको स्थल मंडल का विकास यहाँ पे अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब मैं आपसे पूछूं कि पृथ्वी की तीन परतें हैं, पृथ्वी की कितनी परतें हैं? तीन परतें हैं। उसमें सबसे ज्यादा घनत्व आपको किसका देखने को मिलेगा? इसको ऐसे समझिए, मैं जो सवाल आपसे पूछ रहा हूं, ये पृथ्वी की परत पहली है और यहाँ पे कहीं पृथ्वी का क्या रहा है? केंद्र रहा है। पृथ्वी की दूसरी परत ये है तथा पृथ्वी की तीसरी परत ये है। इस परत का नाम अभी मैं दे देता हूं इसको ए, इसका नाम दे देता हूं मैं बी, इसका नाम दे देता हूं मैं सी। पृथ्वी की वो परत जो केंद्र के बिल्कुल पास है उसका नाम ए है, जो केंद्र से दूर है थोड़ा उसका नाम बी है, और जो सतह के बिल्कुल पास है उसका नाम सी है। आपको मुझे बताना है कि यहाँ पे घनत्व किसका ज्यादा होगा, यहाँ पे घनत्व किसका ज्यादा होगा? घनत्व ए का सबसे ज्यादा होगा, उससे कम बी का होगा या सी का होगा? ये आपको मेरे को क्रम में बताना है। क्रम कैसा होना चाहिए आपको बताना है कि सबसे ज्यादा किसका है, सबसे ज्यादा किसका है और सबसे कम किसका है। इस क्रम में आप मुझे बताएंगे और जवाब आप देंगे कमेंट सेक्शन में मुझे। आशा करता हूं सवाल आप समझ चुके होंगे। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं।
वायुमंडल का विकास हम समझने की कोशिश करते हैं। स्थल मंडल का विकास जब हमने पढ़ा तो एक शब्द था वहां पे जो बहुत इंपॉर्टेंट था, वो था विभेदन, ठीक है, जिसको डिफरेंशिएशन भी कहते हैं। अंग्रेजी भाषा में डेंसिटी डिफरेंशिएशन होता है विभेदन, हिंदी में उसको विभेदन कहा जाता है। जब वायुमंडल का विकास हो रहा था तो ये तीन अवस्थाओं में हुआ। कितनी अवस्था में हुआ वायुमंडल का विकास? तीन अवस्थाओं में, पहली, दूसरी और तीसरी। पहली अवस्था में क्या हुआ? पहली अवस्था में यह हुआ कि जो सौर पवनें थी, याद आ रहा है सौर पवनें? हाँ, वो जो हमने पहले पढ़ा था, वो जो सौर पवनें थी उसने क्या किया, ये पृथ्वी है, यहाँ पे सूर्य है, सूर्य से क्या आ रही थी? सौर पवनें। क्या आ रही थी? सौर पवन। इस सौर पवन ने क्या किया, जो पृथ्वी का, पृथ्वी में जो आदिकाल से या पृथ्वी जब बनी उस समय जो इसका वायुमंडल था वो कौन लेके चला गया, ये वो ये सौर पवनें अपने साथ आगे उड़ा के ले गई। बिल्कुल ऐसे समझिए कि आपने एक चीज रखी हुई थी जिसमें आ, आपने गुब्बारे के ऊपर बहुत सारे मिट्टी मिट्टी रख दी आपने गुब्बारे के ऊपर, धूल के कण आपने जमा दिए और उस गुब्बारे को आपने पंखे के सामने लेके आ गए। तो पंखे से निकलने वाली हवा क्या करेगी, जो आपने गुब्बारे के ऊपर मिट्टी रखी हुई थी उसको उड़ा के वो आ, आगे ले जाएगी। तो बिल्कुल यहाँ पे ऐसा ही हो रहा था। यहाँ पे उस पंखे को आप समझिए सूरज, पंखे से निकली हुई हवा को आप समझिए सौर पवनें, और उस गुब्बारे को समझिए पृथ्वी, और उस मिट्टी को आप समझिए पृथ्वी का आदिकाल का वायुमंडल। तो जब सूर्य से निकलने वाली वो जो सौर पवनें थी वो जब पृथ्वी तक पहुंची तो पृथ्वी में जो आदिकाल का वायुमंडल था उसको उड़ा के अपने साथ वो ले गई। तो पहली अवस्था ये थी। दूसरी अवस्था क्या थी कि जब पृथ्वी धीमे धीमे ठंडा होना शुरू हुई तो पृथ्वी के नीचे से क्या निकलना शुरू हुए, पृथ्वी के निकल नीचे से भाप और जल वाष्प, भाप और जल वाष्प निकलना शुरू हुए। अब यहाँ पे क्या निकल रहा है, इंपॉर्टेंट चीज है जल वाष्प। तो हम ये बता सकते हैं कि पृथ्वी में जो वायुमंडल है, पृथ्वी का जो वायुमंडल है उसमें जल वाष्प कहाँ से आया, उसमें जल वाष्प पृथ्वी के नीचे से आया। नीचे से क्यों आया, क्योंकि अब पृथ्वी धीमे धीमे क्या हो रही है, पृथ्वी नीचे धीमे धीमे ठंडा हो रही है। इससे क्या आ गए, जल वाष्प आ गए। जब जल वाष्प आ गए, जल वाष्प कैसे होते हैं, हल्के होते हैं या भारी? जल वाष्प हल्के होते हैं। हल्के होने के साथ ये कहाँ जाएंगे, ऊपर की ओर जाएंगे। और जैसे जैसे जल वाष्प ऊपर जाएंगे, ऊपर का तापमान हम आगे पढ़ेंगे, ऊपर का तापमान सतह के मुकाबले थोड़ा कम होता है, और ऊपर जैसे पहुंचेंगे तो संघनन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ये बिल्कुल आप ऐसे समझिए कि ये पृथ्वी है, पृथ्वी के नीचे जब ठंडा होना शुरू हुआ तो क्या निकलना शुरू हुआ, यहाँ से जल वाष्प निकलना शुरू हो गए। क्या निकल रहे हैं यहाँ से, जल वाष्प।
ये जब जल वाष्प निकलना शुरू हुए तो ये हल्के होने के कारण कहाँ जाने लगे? ऊपर जाने लगे। यहाँ का तापमान है T1, यहाँ का तापमान है T2। T2 कम है किसके मुकाबले? T1 के मुकाबले। जब T2 कम है तो ये जल वाष्प किसमें परिवर्तित हो जाएंगे? यहाँ पे संघनन की प्रक्रिया शुरू होगी। कौन सी प्रक्रिया? संघनन की प्रक्रिया। और ये क्या बन जाएंगे अब? बादल। क्या बन जाएंगे? बादल। और ये बादल बाद में क्या करेंगे? यही बादल बाद में क्या करना शुरू करा इन्होंने? बारिश। क्या करना शुरू करा? बारिश, वर्षा। इन्होंने वर्षा करना शुरू किया। और इसी वर्षा से हमको यहाँ पे क्या मिला? पृथ्वी की सतह पे हमको क्या मिलना शुरू हो गया? पानी। और इसी पानी से आगे जाके क्या बनेगा, किसका विकास होगा? इसी से जल मंडल का विकास होगा। समझ पाए आप? वायुमंडल में का विकास तीन अवस्थाओं में हुआ। पहली अवस्था हमने देखी जब सौर पवनें पृथ्वी का जो आदिकाल का वायुमंडल था उसको अपने साथ उड़ा के ले गई। दूसरी अवस्था में क्या हुआ, जब पृथ्वी धीमे धीमे ठंडा होना शुरू हुई तो नीचे से भाप और जलवाष्प निकलना शुरू हुए। ये जलवाष्प हल्के होने के कारण ऊपर उठने लगे और जब ऊपर उठने लगे तो वायुमंडल में घुलने लगे, तो वायुमंडल में क्या आ गए? जलवाष्प। ये जलवाष्प जब ऊपर गए तो संघनन की प्रक्रिया से बादलों में बदले। बादलों में बदलने के बाद इन बादलों ने क्या की? बारिश करना शुरू किया। बारिश या वर्षा होना शुरू हुई। और ये बारिश और वर्षा जहां जहां पे पृथ्वी पे, जहां जहां पृथ्वी पे क्या थे, इस प्रकार की गर्त थी, जहां जहां पृथ्वी पे इस प्रकार की गर्त थी, बारिश का पानी यहाँ क्या हो गया? जमा हो गया। बारिश का पानी यहाँ क्या हो गया? जमा हो गया। और इन्होंने किसका रूप ले लिया, जिनको आज आप किस नाम से जानते हैं? इनको आज आप महासागरों के नाम से जानते हैं। समझ पाए जलमंडल का विकास कैसे हुआ? वायुमंडल के विकास में जब दूसरी अवस्था थी तो जिसमें जल वाष्प निकल रहे थे, उसी जल वाष्प ने क्या किया? संघनन होके वो बादलों में बदला। बादलों में बदलने के बाद जब बारिश हुई, बारिश जहां जहां पृथ्वी में गड्ढे थे, गर्त थी, वहां पर बारिश का पानी जमता गया और क्या बन गए? महासागर। और यही महासागर क्या है? जल मंडल कहलाते हैं। वायुमंडल की दो अवस्था तो हमने पढ़ ली, तीसरी अवस्था क्या थी? तीसरी अवस्था को हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण मैं आपको लिख के बताता हूं, प्रकाश संश्लेषण, ये इसी को कहा जाता है फोटो सिंथेसिस। क्या कहा जाता है? फोटोसिंथेसिस। मैंने आपको बताया था फोटो का मतलब क्या होता है, हमेशा प्रकाश। ठीक है, हमको ये पता लग गया है कि जल वाष्प के कारण महासागरों का या जलमंडल का विकास हो चुका है। हमको ये भी पता है शुरुआती जो जीवन था, पहली बार पृथ्वी पे अगर जीवन आया तो वो कहाँ तक सीमित था? वो सिर्फ सीमित था पानी में, वो जल में सीमित था। जल में बहुत सारे आपको मिलना शुरू हुए जीव जंतु, बहुत छोटे छोटे जीव जंतु, एक कोश के जीव जंतु आपको शुरुआत में देखने को मिलेंगे। जब एक कोश के जीव जंतु और पादप, एक कोश के जीव जंतु और पादप कहाँ पैदा होना शुरू हुए? जल में पैदा होना शुरू हुए। तो ये इन्होंने कौन सी क्रिया करना शुरू किया? इन्होंने प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करना शुरू किया। और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में दो गैसें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। कौन सी दो गैसें? पहली गैस है कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरी गैस है ऑक्सीजन। इसीलिए मैं आपको बता रहा था कि अगर कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होती तो हो सकता है पृथ्वी पे जीवन सुलभ नहीं होता, पृथ्वी पे कभी जीवन नहीं आता, क्योंकि अगर कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होती तो ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं हो पाती। इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन इन दो गैसों का प्रयोग होना शुरू हुआ। किस क्रिया में? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में, जो कौन कर रहा था? यहाँ पे स्थित ये पादप, जो एक कोशिकीय पादप थे, और ये कहाँ पे स्थित थे? महासागरों में, पानी में ये स्थित थे। जब इन्होंने प्रकाश संश्लेषण की क्रिया की तो दो गैसें इन्होंने प्रयोग में लाना शुरू किया, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड इन्होंने लेना शुरू किया, ऑक्सीजन इन्होंने उत्सर्जित करना शुरू हुआ। इस प्रकार वायुमंडल में अब किस क्या आ चुकी है? वायुमंडल में अब ऑक्सीजन आ चुकी है। तो अब ये आपको तीसरी जो अवस्था है वायुमंडल के विकास की वो अच्छे से समझ में आ गई है कि वायुमंडल का विकास का जो पहला चरण था उसमें क्या हुआ था? उसमें हुआ था सौर पवनों के कारण आदिकाल का जो वायुमंडल था वो सौर पवनें उड़ा के ले गई। दूसरे दूसरे चरण में क्या हुआ? उसमें जल वाष्प आ गया और तीसरे चरण में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अब ऑक्सीजन कहाँ पहुंच चुकी है? वायुमंडल में पहुंच चुकी है। अब किसका विकास हो चुका है? वायुमंडल का, जिस वायुमंडल को आज हम और आप जानते हैं। यहां तक सारी चीजें क्लियर है। वायुमंडल का विकास हमने बहुत अच्छे से समझ लिया है। अब ऐसा कुछ नहीं है कि यहाँ पे आपको समझने की कोशिश की जाए। अब आपको एक चीज याद आ रही है <clears throat> कि वहां पे हमने विभेदन पढ़ा था। विभेदन क्या था कि घनत्व के आधार पर जितने भी जितने भी मटेरियल थे उस समय वो क्या हो गए, अरेंज हो गए। नीचे केंद्र के पास सारे भारी पदार्थ चले गए और सतह के पास सारे हल्के पदार्थ चले गए। हमने यहाँ पे भी पढ़ा कि जब पृथ्वी की सतह ठंडी होने लगी तो नीचे से कुछ भाप, कुछ जल वाष्प और कुछ गैसें निकलना शुरू हो गई। इस क्रिया को जब गैसें निकल रही हैं, जल वाष्प पृथ्वी की सतह से निकल रहे हैं, इसी को किस नाम से जानते हैं? इसी को गैस उत्सर्जन के नाम से जाना जाता है। इसको किस नाम से जाना जाता है? गैस उत्सर्जन, या अंग्रेजी में इसी को कहा जाता है डी गैसिंग। क्या कहा जाता है? डी गैसिंग। और वो कुछ इस प्रकार वो गैसें उत्सर्जित हो रही थी। कुछ बहुत सारे ज्वालामुखियों के कारण बहुत सारे यहाँ पे क्रैक बनने लगे और क्रैक बनने के साथ जो जमीन में जब जमीन ठंडा होने लगी, पृथ्वी ठंडा होने लगी, तो जितनी भी गैसें थी वो क्या होने लगी, बाहर आना शुरू हुआ। क्या होने लगा है? गैसों का उत्सर्जन। अंग्रेजी भाषा में इसी को क्या कहते हैं? डी गैसिंग कहते हैं। आशा करता हूं वायुमंडल का विकास आप अच्छे से समझ गए होंगे। आ गया समझ में कैसा हुआ वायुमंडल का विकास? तीन अवस्था थी, तीन अवस्था आपको समझ में आ गई है। तीसरी अवस्था जो अभी हो रही है, अभी भी चल रही है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, उसमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड काम में आ रही है। आरंभ में जो पृथ्वी का जो वायुमंडल था उसमें क्या क्या मौजूद थे? देखो, जलवाष्प का nitrogen, carbon dioxide, methane, ammonia अधिक मात्रा में थे और स्वतंत्र ऑक्सीजन बहुत कम थी। क्यों कम थी? क्योंकि पेड़ कम थे, एक कोशिकीय पेड़ थे, छोटे छोटे पादप थे। और जब प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस की क्रिया उन्होंने करना शुरू किया तो धीमे धीमे ऑक्सीजन बढ़ गई। और ऑक्सीजन कितनी बढ़ चुकी है अब? 21% हो चुकी है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन 78% हो चुकी है। तो ये बात थी किसके? वायुमंडल के विकास की बात थी। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट जहां वहां पे विभेदन था स्थलमंडल के विकास में, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका शब्द जब आप उत्तर लिखोगे तो क्या होना चाहिए, वो गैस उत्सर्जन, या जिसको क्या कहा जाता है, डी गैसिंग भी कहा जाता है। आशा करता हूं यहाँ तक आपको वायुमंडल का विकास अच्छे से समझ में आ चुका है। अब चलते हैं किसके विकास की ओर, जलमंडल के विकास की ओर। जलमंडल का विकास आप साथ ही साथ समझ चुके हैं। जब बहुत सारे दरारें बनी, बहुत सारे ज्वालामुखियों से जलवाष्प बाहर आने लगा तो पृथ्वी ठंडा हो रही है। भाई जलवाष्प या गैसें बाहर क्यों आ रही हैं? क्योंकि नीचे जो गर्म चीजें थी अब वो ठंडा होना शुरू हो चुकी हैं। जब वो नीचे ठंडा होना शुरू हो रही हैं, पृथ्वी का तापमान धीमे धीमे कम हो रहा है, तो अब ये जल वाष्प भी, इनका तापमान भी क्या होगा, धीमे धीमे कम होना शुरू होगा। और जब जल वाष्प धीमे धीमे ठंडा होने शुरू होंगे तो क्या होंगे, संघनन की प्रक्रिया शुरू होगी, बादल बनना शुरू होगा, बादल बनने के साथ बारिश होगी और उसी बारिश से किसका निर्माण होगा, महासागरों का निर्माण होगा। यहाँ पे भी ये शब्द इंपॉर्टेंट है आपके लिए, कौन सा, संघनन। कौन सा, संघनन।
आशा करता हूँ समझ में गए होंगे सब चीजें। देखो यहाँ पे बारिश जब हुई तो बारिश के साथ क्या हुआ, जो वातावरण में, जो हमारे वायुमंडल में जो गैसें थी, जैसे उस समय कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा थी, उस समय मीथेन बहुत ज़्यादा थी, तो जब बारिश की बूंदें नीचे की ओर गिरने लगी तो बारिश की बूंदों के साथ साथ वो गैसें घुल के भी कहाँ आने लगी, वो नीचे आने लगी। अब धीमे धीमे जो वायुमंडल था वो स्वच्छ होना शुरू हो गया। आज भी आप देखेंगे कि जब बारिश हो जाती है और बारिश होने के बाद अगर धूप आपको दिखेगी, धूप अगर आ जाती है तो बहुत तेज चुभने वाली धूप आपको दिखती है। वो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जब वायुमंडल में जितने भी छोटे छोटे धूल के कण थे या जो जो भी गैसें थी, जो जो भारी गैसें थी, वो किसके साथ घुलने शुरू हो जाती है? पानी के साथ, पानी की बूंदों के साथ, और वो सब कहाँ पहुंच जाती है? सतह पे पहुंच जाती हैं। इसके लिए बारिश के बाद जब धूप आती है तो बहुत तेज आती है। सेम चीज यहाँ पे हो रही थी। बा, बारिश से पहले बहुत सारी गैसें थी, बहुत सारे धूल के कण वायुमंडल में मौजूद थे, लेकिन जब जलमंडल का विकास होने लगा बारिश के साथ, जब बारिश आने लगी तो बारिश की बूंदों के साथ कुछ गैसें मिलके, कुछ धूल के कण मिलके अब कहाँ पे आने लगे? जमीन की सतह पे आने लगे, और वायुमंडल कैसे होने लगा? स्वच्छ होने लगा। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट शब्द है वो क्या है आपके लिए? संघनन। और संघनन के साथ साथ इसी जलमंडल में किसका विकास होना शुरू हो गया? महासागरों का विकास शुरू हो गया। इसके बाद <clears throat> महासागरों की आयु करीब करीब मानी जाती है कि वो कितने पुराने हैं, वो हैं 400 करोड़ साल पुराने। कितने साल पुराने? 400 करोड़ साल पुराने। और इनमें करीब 380 करोड़ साल पहले किसकी उत्पत्ति हुई? जीवन सबसे पहले कब आया पृथ्वी पे? 380 करोड़ साल पहले। जीवन का मतलब आप यहाँ पे ये मत समझिएगा कि मछली आ गई या मगरमच्छ आ गया या जल परियां आ गई, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। पहले जब जीवन आया था तो वो एक कोशिकीय जीवन था, एक कोशिका से बने या छोटे छोटे बहुत जीव आपको या पादप आपको देखने को मिलेंगे, बहुत छोटे छोटे जीव थे। और वो कब आए थे? 380 करोड़ साल पहले आए थे। और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया प्रॉपर रूप से 250 से 300 करोड़ साल पहले प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्या हुई? शुरू हो गई। और लंबे समय तक जब प्रकाश संश्लेषण शुरू हुआ तो आ, जो जलमंडल या जो मैं कहूँ महासागर का जो पानी था वो ऑक्सीजन से क्या हो गया? संतृप्त हो गया। ऑक्सीजन से क्या हो गया? वो संतृप्त हो गया। अब ऑक्सीजन बहुत है वायु कहाँ पे? जलमंडल में या महासागरों में। जब ऑक्सीजन बहुत है तो अब किसकी आ, कल्पना की जा सकती है? जीवन की। अब धीमे धीमे क्या होगा? बड़े बड़े जीव आना शुरू हो जाएंगे कहाँ पे? महासागरों में। पहले ऑक्सीजन कम थी इसलिए छोटे छोटे जीव थे, लेकिन जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होना शुरू हो गई, अब ऑक्सीजन बढ़ गई है और ऑक्सीजन कितनी बढ़ चुकी है कि अब महासागर संतृप्त हो चुके हैं ऑक्सीजन से। अब बड़े बड़े जीव आना शुरू होंगे और वो बड़े बड़े जीव धीमे धीमे धरती की ओर आना शुरू होंगे और फिर कहाँ पे जीवन आ जाएगा? स्थल भाग में जीवन आ जाएगा। आशा करता हूँ यहाँ तक चीजें सारी क्लियर हो गई होंगी आपको।
आपको तीनों मंडल समझ में आ गए होंगे, कौन कौन से मंडल हैं। स्थल मंडल, स्थल मंडल के बाद हमने पढ़ा वायुमंडल और वायुमंडल के बाद हमने पढ़ा जल मंडल। देखो ये तीनों मंडल है ना, आने वाली क्लासों में भी बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। जब हम भू आकृति विज्ञान पढ़ेंगे तो मैं यहीं से शुरू करूंगा स्थल मंडल के विकास से। जब मैं आपको जलवायु विज्ञान पढ़ाऊंगा तब मैं आपको वायुमंडल के विकास से शुरू करूंगा, और जब मैं आपको आ, समुद्री विज्ञान पढ़ाऊंगा तब मैं आपको इसी जल मंडल के विकास से शुरू करूंगा। तो अच्छे से एक बार इसको पढ़ लेना और डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ लेना। इसके बाद की बात की जाए, <clears throat> इसके बाद इसने बस ये बताया है कि 300 करोड़ साल पुरानी आ, जो शैलें होती हैं, जो चट्टानें होती हैं, उसमें हमने पाया कि सबसे पहले किसकी, कौन सा जीवन, किस रूप में जीवन आया है, शैवाल के रूप में जीवन कहाँ पे आया था, <clears throat> पृथ्वी पे शैवाल के रूप में जीवन आया था और उसका नाम था ब्लू ग्रीन एल्गी। क्या नाम था? अंग्रेजी में शैवाल को एल्गी कहते हैं, और जो नीले और हले हरे रंग की थी इसलिए उसको ब्लू ग्रीन एल्गी के नाम से जानते हैं। तो जो एल्गी या शैवाल के रूप में सबसे पहले पृथ्वी पे क्या आया, जीवन आया। <clears throat> यहां तक चीजें क्लियर हैं। आज के लिए इतना ही। आ, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, शुरुआत में हो सकता है कि लगे डिफिकल्ट है, लेकिन डरने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। हम इतनी बार इन सब चीज़ों का रिवीजन कर लेंगे कि आपको बिल्कुल इन सब चीज़ों से डर नहीं लगेगा। बल्कि मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आज जो आपकी geography में स्थिति है, आज से एक महीने बाद आपका सबसे फेवरेट, सबसे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट होगा, उसका नाम होगा geography. आप बस लगातार मेरे साथ जुड़ते रहिए और आप अपने दोस्तों को भी इस सेशन में लगातार जोड़ते रहिए। और हम लोग न केवल UPSC में, UPSC की प्रारंभिक परीक्षा में भी और UPSC की मुख्य परीक्षा में भी भूगोल में सबसे अच्छे नंबर लेके आएंगे, ऐसी मैं आपसे उम्मीद करता हूं। और आप मेरे पे विश्वास रखिए कि हम लोग ऐसा कर लेंगे। बस आपको क्या करना है, लगातार मेरे साथ बना रहना है। और आप बिल्कुल इस बात का डाउट मत रखिए कि सर लगातार क्लास होंगी या नहीं होंगी, क्लासेस आपकी बिल्कुल रेगुलर लेंगी। और StudyIQ का ये वादा है कि अगर हमने कुछ शुरू किया है तो हम बिल्कुल पूरी geography, पूरा भूगोल खत्म करके ही दम लेंगे। ये मेरा आपके साथ प्रॉमिस है। आप इस चीज़ का बिल्कुल भी घबराइए मत। लगातार क्लासेस होती रहेंगी। टाइम आपको पता ही है, मॉर्निंग में हम लोग आठ से नौ मिलते हैं, आठ से नौ आपको क्लास मिल जाती है। पीडीएफ की बात रही, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी जिसका नाम है मुकुल भारद्वाज geography. आज हमने लास्ट में पढ़ लिया है पृथ्वी में तीनों मंडलों का विकास। कल हम शुरू करेंगे जैव मंडल का विकास, और जैव मंडल के विकास के बाद हम लोग जाएंगे उस टाइम स्केल पे जहां पे हम पता करेंगे कि सबसे पहले कौन सा जीव जंतु पृथ्वी पे आया और हम मनुष्य जिसको कहते हैं, हम लोग आधुनिक मानव जिसको कहते हैं, वो कब आया। आज के लिए इतना ही।
लगातार जुड़ते रहिए StudyIQ IAS के साथ। और फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा कि StudyIQ IAS Hindi माध्यम के छात्रों के लिए क्या लेके आया है, फाउंडेशन प्रोग्राम लेके आया है। या StudyIQ के किसी भी प्रोग्राम में अगर आप जुड़ना चाहते हैं और उसमें मैक्सिमम डिस्काउंट लेना चाहते हैं तो आपको कौन सा कोड लगाना है, आपको कोड लगाना है एम बी लाइव। इससे उस कोड की जो भी ओरिजिनल प्राइस होगी उस पर जितना भी मैक्सिमम डिस्काउंट हो पाएगा वो आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.